जनम भूमी होने के साथ ही वो माहन भूमी भी है जहां से उन्होंने अपने जीते जी बहुजन समाज के उत्था ने तु काफी संगर्स भी किये हैं जिनके बताय हुए रास्तों पर चल कर ही यह हमारे कारे करता विभीन अन्याय वे अत्याचार आदी को सैती हुई भी उनके सपनों को साकार करने में पूरे जी जान से लगे हैं और मैं आज ये भी कामना करती हूँ कि अगले वर्ट सुरू में ही पंजाब स्टेट में भी होने वाले विधान सबाम चुनाव में यहां सिरी सुक्वीर सिंग बादल जी के निर्तित में बीएस्पी वे अकाली दल गटवंदन की गटवंदन की पून बहुमत की सरकार जर जाप्त हैं हलाके सिरी परकास सिंग बादल जी का राजनितिक वे संसद्य जीवन काफी लंबा सम्रीद वे आम जनहित को समर्पित करने तथा काफी अनुभवो वाला रहे हैं और ये पंजाब स्टेट के कई बार मुखे मंत्री भी रहे हैं और इन्हों ने अपने मुखे म मंत्री तुकाल में यहां की जनता की काफी सेवा भी की हैं इतना ही नहीं बलकि बीएस्पी के जन्मदाता एवन संस्तापक माननेवर शिरी कांशी राम जी के यहां सिरी परकास सिंग बादल जी से बहुत अच्छे समंध भी रहे हैं जिसके बारे में पंजाब स्टेट के लोग भी काफी अच्छी तरह से वाकिफ हैं और जदी वे जीवित होते हैं तो वे भी आज इस सुब अफसर पर सिरी परकास सिंग बादल जी को अपनी सुब कामनाय जरूर देते हैं इसके साथ ही इनके अच्छे समंध होने के कारण ही सन उन्नीस सो च्यानवे में जब बी तेरा में से 11 सीटे जीती थी तो तब उस समय वहां का अंग्रेस पार्टी का लगभग सफाया हो गया था और अब इस बार होने वाले विधान सवाम चुनाओं में भी यही इतिहास फिर से जरूर दोराया जाएगा और तब फिर कांग्रेस पर अन्ने पार्टी का भी जरू जरूर वहां सफाया हो जाएगा इस उमीद के साथ ही अम्मै संक्षेप में अब संक्षेप में मेरा यही कहना है कि अकाली दल खूब फले व्य फूले तथा आगे भी खूब बड़े अंत में अम्मै शिरी परकाज संग बादल जी वैसरी सुपीर सिंग बादल तथा अकाल फिर से सो वर्ष पूरे करने के लिए अपनी हार्दिक बधाई अब हम सुब काम नाये देती हूं इसके साथ ही अब मैं यूपी के समन में भी ये कहना चाहूंगी कि यूपी में विधान सबाम आमचुनाव होने से पहले यहां दूसरी पार्टियों के खासकर निसकासित, नि वाला नहीं है, बलकि जनता ऐसे घोर स्वार्थी तत्वों को अधिकांस आया राम वे गया राम ही कहती है, साथ ही उस पार्टियों को भी अच्छी निगा से नहीं देखती है, फिर भी मीडिया द्वारा जनता को ये सब हर दिन इसे ऐसे परुसा जाता है, दर्साय जाता ह जैसे ये सब ऐसे कोई बड़ी घटना हो, जिससे जनता परभावित हो जाए, जबकि उसमें कते भी सचाई नहीं होती है, इसलिए बीएस पी इस किसम की राजनिती से अपने आपको पाक साफ रखने का भी पुरा-पुरा प्रियास करती है, इसी परकार यहां कुछ पर कई-कई लोगों को टिकट का आस्वाशन दे कर, वे उसकी आड में थोड़ी बहुत भीडी कठा करके, थथा अन्य ओर भी किसम किसम की नाटक बाजी करके, साती चुनाव घोसित होने से कुछ समय पहले, केंदर वे यूपी की सरकार दुआरा भी आई दिन यहां परदे पार्टियों का जनधार बढ़ने वादा नहीं है, बलकि यूपी की जनता, अब यह सब काफी अच्छी तरह से समझ चुकी है,